नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका EXAMINATION 27 में। देखिए क्वेश्चन क्या है, वर्ल्ड वाइड वेब की खोज किसने की थी? वर्ल्ड वाइड वेब की खोज किसने की थी? वर्ल्ड वाइड वेब की खोज टिम बर्नर्स ली ने की थी। देखिए हर हर पेपर में कंप्यूटर से दो से तीन क्वेश्चन बन के आ रहे हैं। अगला क्वेश्चन है, गांधी फिल्म गांधी फिल्म में गांधी की भूमिका किसने निभाई थी? गांधी फिल्म में गांधी की भूमिका बेन किंग्सले ने निभाई थी। अगला क्वेश्चन, आंध्र प्रदेश में आंध्र प्रदेश में बोली जाने वाली प्रमुख भाषा कौन सी है? आंध्र प्रदेश में देखिए तेलुगु और उर्दू बोली जाती है प्रमुख रूप से। भारत एक राज्यों का संघ है जिसमें उनतीस राज्य और कितने केंद्र शासित प्रदेश शामिल हैं? सात केंद्र शासित प्रदेश शामिल हैं। उनतीस राज्य हैं और सात केंद्र शासित प्रदेश शामिल हैं। अगला क्वेश्चन, किस राज्य की सीमा सब सीमा क्षेत्र सबसे बड़ा है? तो जो है राजस्थान का सीमा क्षेत्र सबसे बड़ा है। अगला क्वेश्चन, कौन सा शहर अंगूर की पैदावार के लिए प्रसिद्ध है? जो नासिक जो है अंगूर की पैदावार के लिए प्रसिद्ध है। तो देखिए आगे क्वेश्चन है, किन्हीं दो संख्याओं का योगफल उन्यासी है, यदि उन दोनों संख्याओं का अंतर तेईस है तो वे संख्याएं बताइए। तो हल करते हैं। देखिए तो क्वेश्चन में बोल रहा है किन्हीं दो संख्याओं का योगफल, तो हम मान लेते हैं वो संख्याएं एक्स धन वाई हैं, इनका योगफल कितना है? नब उनहत्तर उन्यासी है बोल रहा है, और इन संख्याओं का अंतर जो इन्हीं का अंतर है एक्स ऋण वाई वो कितना है? तेईस है। तो देखिए प्लस माइनस से कट जाएंगे वाई से वाई, ये हो जाएगा टू एक्स, और उन उन्यासी और तेईस कितने हो जाएंगे? ये हो जाएगा एक सौ दो, एक सौ दो हो जाएगा। तो दो से एक सौ दो कितने बार कट जाएगा? इक्यावन बार कट जाएगा, इक्यावन बार कट जाता है। एक्स का मान कितना आ गया? इक्यावन। इस एक्स के मान को देखिए इन दोनों इक्वेशन में से किसी भी एक इक्वेशन में रख देते हैं तो हमें y की वैल्यू प्राप्त हो जाएगी। तो x का मान कितना रख देते हैं? फर्स्ट वाले में रख देते हैं, इक्यावन धन y बराबर उन्नासी। तो y बराबर क्या आ जाएगा? इक्यावन का पक्षांतर इधर हो जाएगा तो उन्नासी में से इक्यावन माइनस होगा तो अट्ठाईस बच जाएगा। तो y बराबर क्या आ गया? अट्ठाईस आ गया, और x बराबर आ गया इक्यावन। तो वे संख्याएं क्या होगी? अट्ठाईस और इक्यावन होगी, वो संख्याएं अट्ठाईस और इक्यावन होगी। अगले क्वेश्चन पे चलिए। देखिए पाँच बटे छः, दस बटे अठारह और पच्चीस बटे छत्तीस का महत्तम समापवर्तक है। इसका महत्तम समापवर्तक निकालना है तो हल करते हैं। देखिए हमें संख्याएं दी है पाँच बटे छः, दस बटे अठारह और दिए पच्चीस बटे छत्तीस। तो देखिए कभी भी भिन्नों का भिन्नों का महत्तम समापवर्तक निकालने के लिए, भिन्नों का महत्तम समापवर्तक निकालने के लिए जो अंश होते हैं उनका तो एच सी एफ निकाला जाएगा, महत्तम समापवर्तक यानी कि एच सी एफ, और नीचे वालों का एल सी एम निकाला जाएगा। तो देखिए जो अंश में है उनका एच सी एफ निकाला जाएगा और जो हर में है उनका एल सी एम निकाला जाएगा। तो देखिए पाँच, दस और पच्चीस का जो है एच सी एफ निकाला जाएगा और छः, अठारह और छत्तीस का एल सी एम निकाला जाएगा। तो देखिए पाँच, दस और पच्चीस, पाँच, दस और पच्चीस में इसका एच सी एफ क्या आ जाएगा पाँच, क्योंकि पाँच से दस भी विभाजित हो जाता है और पच्चीस भी विभाजित हो जाता है, इसलिए इसका एच सी एफ आ जाएगा पाँच बटे, देखिए एल सी एम क्या निकलेगी, इसका एल सी एम निकल जाएगा छत्तीस, क्योंकि छत्तीस में छः का भी भाग चल जाता है, अठारह का भाग चल जाता है और छत्तीस का भी भाग चल जाता है, तो इसका एल सी एम आ जाता है छत्तीस। तो क्या आ गया इसका एल सी एम, महत्तम समापवर्तक पाँच, पाँच बटे छः, दस बटे अठारह और पच्चीस बटे छत्तीस का महत्तम समापवर्तक यानी कि एच सी एफ पाँच बटे छत्तीस आ गया। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। पाँच सौ बहत्तर में एक कुर्सी को बेचने पर एक व्यक्ति तीस प्रतिशत का लाभ पाता है, तो कुर्सी का लागत मूल्य कितना है? तो हल करते हैं इसे। तो देखिए दोस्तों सौ परसेंट पे वो कितने का लाभ कमा रहा है, तीस परसेंट का। सौ पे तीस का तो कितने पे चले गए, एक सौ तीस हो गया। एक सौ तीस का लाभ, एक सौ तीस का लाभ कितने में बेच रहा है वो वस्तु को, पाँच सौ बहत्तर में बेच रहा है, और परसेंटेज के लिए सौ से गुणा एक जीरो से एक जीरो एक कर दिए, और ये जो तेरह से चौवालीस बार कट जाता है पाँच सौ बहत्तर, तो चौवालीस गुणा दस, चौवालीस गुणा दस क्या हो जाएगा, चार सौ चालीस हो जाएगा। तो वस्तु का लागत मूल्य कितना आ गया, चार सौ चालीस रुपये। वस्तु का जो लागत मूल्य है वो चार सौ चालीस रुपये होगा। अगला क्वेश्चन है, दो संख्याएं पाँच अनुपात छः के अनुपात में हैं, दोनों संख्याओं में से आठ घटाने पर वह एक अनुपात दो के अनुपात में हो जाती हैं, संख्याओं का गुणनफल कितना है? तो हल करते हैं। देखिए तो देखिए दो संख्याएं किस रेशो में दिए, पाँच अनुपात छः का रेशो दिया है, तो हम मान लेते हैं वे पाँच एक्स, अनुपात का मतलब बटे होता है, और छः एक्स है। आगे बोल रहा है प्रत्येक में से दोनों में संख्याओं में से आठ घटाने पर, तो आठ घटा देते हैं तो अनुपात क्या हो जाता है, एक अनुपात दो, यानी कि एक बटे दो। तो देखिए दो का गुणा इधर हो जाएगा, एक का गुणा इधर हो जाएगा, तो एक इक्वेशन बन जाएगी। तो क्या हो जाएगा, दो का गुणा इधर होएगा पाँच एक्स ऋण आठ के साथ तो हो जाता है ये पाँच दूनी दस, दस एक्स ऋण आठ दूनी सोलह, बराबर में आ जाएगा छः एक्स ऋण आठ, एक के साथ गुणा होगा इसका। तो देखिए चार राशि एक साइड और अचल राशि एक साइड कर लेंगे तो दस एक्स में से छः एक्स माइनस होगा तो क्या बचेगा, चार एक्स बचेगा, बराबर बराबर सोलह, सोलह एक, सोलह में से आठ माइनस हो जाएगा, क्या बचेगा, आठ बचेगा। तो देखिए क्या मिला हमें, चार एक्स बराबर आठ, तो चार से आठ कितने बार कट गया, दो बार कट गया, एक्स बराबर दो आ गया। तो उनका गुणनफल कितना होगा, एक्स बर दो होगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि वीडियो कैसा लगा।